नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई तीन साहित्य शास्त्र पढ़ रहे हैं और इसमें हमने लगभग अपने छः चैप्टर या छः जो लेक्चर हैं वो कंप्लीट कर लिए थे। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके इकाई तीन के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने साहित्य शास्त्र से रिलेटेड जो आपके संस्कृत के आचार्य हुए हैं, उन्होंने काव्य के लक्षण क्या बताए हैं, काव्य के उन्होंने प्रयोजन क्या बताए हैं और काव्य हेतुओं के बारे में जो विस्तार से हमने चीज़ें इससे पहले discuss कर ली हैं, तो आप एक बार उन लेक्चर्स को भी देख लें तो ज़्यादा बेनिफिशियल वो आपके लिए रहेगा, क्योंकि जितना सिस्टमेटिक तरीके से हम पढ़ते हैं उतना हमारे लिए अच्छा रहता है। तो आज हम देखिए साहित्य शास्त्र के अंतर्गत जो प्रमुख संप्रदाय और सिद्धांत आते हैं वो हम देखेंगे। आप देखते हैं कि यूजीसी नेट की परीक्षा में कई बार यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है साहित्य शास्त्र से। तो इसके जो प्रमुख संप्रदाय है, जैसे रस सम्प्रदाय हो गया, रीति हो गया, ध्वनि हो गया, वक्रोक्ति हो गया, इस तरीके के जो संप्रदाय हैं इनको हम सिलसिलेवार आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम जान लेते हैं आज का जो हम साहित्य शास्त्र के प्रमुख संप्रदाय और सिद्धांतों के बारे में पढ़ रहे हैं, थोड़ी सी चीज़ें इसके संबंध में जान लेते हैं। तो देखिए, जितने भी हमारे प्रमुख संप्रदाय और सिद्धांत हुए हैं उनको मैक्सिमम जो जो भी आपके आचार्य रहे हैं उन्होंने, किसी ने आपको काव्य की आत्मा रीति को कहा है, किसी ने रस को कहा है, किसी ने अलंकार को कहा है। तो इस तरीके से तो काव्य की आत्मा का जहाँ पर प्रश्न उठता है तो वहीं पर हम क्या मानते हैं कि आपके जो संप्रदाय हैं, आपके जो सिद्धांत हैं, वो एक तरीके से पनपने लगते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें काव्य की आत्मा की, तो काव्यशास्त्र में काव्य की आत्मा से आशय काव्य का वह आधारभूत तत्व है जिसके अभाव में काव्य की काव्यत्व ही समाप्त हो जाता है। तो देखिए, यहाँ पर कहने का अभिप्राय क्या है कि जब आपका जो कविता है उसमें क्या है, ये एक आधारभूत तत्व है। कौन? काव्य की जो आत्मा है, क्योंकि ये अपने आप में क्या है, एक दार्शनिक मत है, या यूं कहें एक दार्शनिक शब्द है आत्मा। ठीक है, इसमें जैसे आपका वेदांत दर्शन इत्यादि के संबंध और उसके स्वरूप का जो है स्पष्टीकरण हुआ है। ठीक है, तो आत्मा हम क्या समझते हैं कि जिस प्रकार हमारे शरीर के लिए आत्मा का जरूरी होना है, उसी प्रकार काव्य के लिए काव्य की आत्मा मतलब जो चीज़ उसको जिंदा रखे हुए है, जो जो उसमें तत्व होते हैं उनको ही उसमें क्या है, आत्मा का नाम दिया जाता है। तो कहने का मतलब यहीं पर ये है देखिए कि जो आधारभूत तत्व हैं मतलब आधारभूत तत्व ही क्या है, वही काव्य की आत्मा है। तो वो आधारभूत तत्व क्या है, किसी ने रस को माना है, किसी ने रीति को माना है, किसी ने अलंकार को माना है, किसी ने वक्रोक्ति को माना है। तो अलग अलग तरीके से जो ये मूल तत्व हैं, है ना, इन्हीं के आधार पर हम क्या कह सकते हैं कि वही क्या है, काव्य की आत्मा है। क्लियर है इतना? आगे देखिए कि काव्य की आत्मा के अनुसंधान में रस, अलंकार, रीति, वक्रोक्ति, ध्वनि और औचित्य संप्रदायों की प्रतिष्ठा हुई है। तो देखिए इन जो संप्रदायों की प्रतिष्ठा हुई है ये किसके आधार पर हुई है, काव्य की आत्मा के अनुसंधान, मतलब आत्मा के बारे में जानने की इच्छा के बारे में ही क्या हुआ है, के चलते क्या हुआ है आपका काव्य की आत्मा का या औचित्य संप्रदायों से लेकर के जितने भी आपके संप्रदाय हैं इनका प्रतिष्ठापन हुआ है। ठीक है, क्यों? क्योंकि अलग अलग लोगों ने अलग अलग तरीके से इनको व्याख्यायित करने की कोशिश की है। किसी ने माना कि नहीं ये तो इसकी आत्मा नहीं हो सकती, इसकी आत्मा जो है वो अलंकार ही हो गया। किसी ने कहा कि इसका जो आपका आत्मा है वो क्या है, वो रस है। ठीक है, तो इसलिए मानते हैं कि जो मूल तत्व है उनके आधार पर ही क्या हुई है, आत्मा का प्रतिष्ठापन हुआ है आत्मा के रूप में अलग अलग संप्रदायों का। क्लियर है? आगे देखिए कि काव्य की आत्मा के प्रश्न को लेकर ही काव्यशास्त्र के छह संप्रदायों का आविर्भाव हुआ है। तो छह संप्रदाय कौन कौन से हैं मेनली वो हम देखेंगे आगे विस्तार से। हालांकि ऊपर हमने बात भी कर ली, जैसे आपका रस हो गया, अलंकार हो गया, रीति, वक्रोक्ति, ध्वनि और औचित्य संप्रदाय। तो ये छह संप्रदाय हैं जिनका आविर्भाव माना जाता है कि काव्य की आत्मा का जब हम प्रश्न सुलझा रहे थे या सुलझाते हैं तो ये वाले छह संप्रदाय हमारे सामने ऑटोमेटिकली आ जाते हैं, क्योंकि इन छहों को ही अलग अलग विद्वानों ने माना है कि ये काव्य की आत्मा है। क्लियर है? देखिए इन संप्रदायों के आचार्यों ने काव्य के कला एवं भाव पक्ष के किसी एक पक्ष पर ध्यान दिया है। तो मान सिंपल सी बात है कि जितने भी आपके संप्रदाय हैं उसको जो प्रतिष्ठापक हैं, उनके जो आचार्य हैं, उन्होंने क्या किया है, कला एवं भाव पक्ष, तो दोनों पक्षों को उन्होंने पक्षों में से एक पक्ष पर उन्होंने ध्यान दिया हुआ है। तो किसी ने रस पर दिया, किसी ने दूसरी चीज़ों पर दिया है। ठीक है, तो इन संप्रदायों के द्वारा आत्म तत्व के महत्व पर प्रकाश डाला गया है कि जो आत्म तत्व है या जो आत्मा की बात कही गई है उसके महत्व पर प्रकाश डाला गया है। ठीक है, मतलब अपनी अपनी चीज़ के लिए उन्होंने क्या है, महत्व प्रदान किया हुआ है। तो आज हम मेनली इसमें देखिए सबसे पहली चीज़ ये तो हमने पढ़ लिया कि काव्य की आत्मा क्या है, है ना, तो वो हम जान चुके हैं कि ऐसे तत्व जिसके अभाव में क्या है, कविता का काव्यत्व ही समाप्त हो जाए, उसको ही क्या कहा जाता है, काव्य की आत्मा कहा जाता है। जिस प्रकार मनुष्य की जो आत्मा अगर एक बार चली जाए शरीर से तो वो निर्जीव हो जाता है, तो ठीक वैसी ही कविता भी आपकी क्या हो जाती है, आपके तत्वों के आधारभूत तत्वों के अभाव में वो क्या हो जाती है, निर्जीव हो जाती है। तो वही आधारभूत तत्व क्या है, काव्य की आत्मा है। तो ये बात होगी काव्य की आत्मा के संबंध में। अब हम बात कर रहे हैं कि जब हम आत्मा के संबंध की बात करते हैं तो ये छह हमारे सामने संप्रदाय हैं, उनकी प्रतिष्ठा होती है। तो उनमें से जो प्रमुख और पहला जो संप्रदाय हम आज करने जा रहे हैं वो है आपका रस संप्रदाय या रस सिद्धांत। तो चलिए बिना देर किए देख लेते हैं आपका जो रस संप्रदाय है या रस सिद्धांत है उसके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए रस की जो मान्यता है सबसे पहले हमें कहाँ पर देखने को मिलती है कि जो यजुर्वेद है, यजुर्वेद के जो उपनिषद हैं आगे देखिए तैत्तिरीय, तो तैत्तिरीय उपनिषद में मान्यता है कि रसो वै स, अर्थात रस आनंद स्वरूप ब्रह्म है। तो यहाँ पर देखिए रस को क्या कहा गया है, आनंद स्वरूप ब्रह्म या ब्रह्मानंद का समानार्थी इसको माना जाता है रस को। कहाँ पर यह बात कही गई है, यजुर्वेद के तैत्तिरीय उपनिषद में। तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं। आपको चार कथन दिए जाएंगे, एक उसमें से गलत होगा, दो सही होंगे या दो सही दो गलत होंगे, इस तरीके से प्रश्न को करना होता है। तो देखिए यजुर्वेद के तैत्तिरीय उपनिषद में मान्यता है ये रस के बारे में, ठीक है, कि रस क्या है, आनंद स्वरूप ब्रह्म है। आगे कहते हैं कि संस्कृत काव्यशास्त्र का सबसे प्राचीन संप्रदाय रस संप्रदाय को माना जाता है। तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपका जो रस संप्रदाय है उसी को क्या माना जाता है, संस्कृत काव्यशास्त्र का सबसे प्राचीन संप्रदाय माना जाता है। ठीक है, इतना यहाँ तक समझ आ गया। सबसे पहले इसके बाद देखिए आगे क्या है कि जनश्रुति के अनुसार रस के प्रथम निरूपणकर्ता नंद किशोर हैं। देखिए जो जनश्रुति है या मिथ जिसको हम कह सकते हैं, या आप ये मान के चलते हैं कि जो चली आ रही है एक तरीके से लोगों के मुख से सुनने को मिलता है अक्सर, उसको क्या कहते हैं आपका जनश्रुति के अनुसार जो रस के प्रथम निरूपणकर्ता माना जाता है वो कौन है, नंद किशोर हैं। लेकिन अगर हम प्राप्त सामग्री या तथ्यों के बारे में बात करें तो उनके अनुसार आचार्य भरत मुनि को ही इसका प्रवर्तक माना जाता है। तो देखिए प्रवर्तक की बात हो रही है यहाँ पर, जनश्रुति के आधार पर पूछा जाएगा तो नंद किशोर करना है, लेकिन अगर पूछा जाए कि प्राप्त सामग्री के अनुसार, है ना, जो प्राप्त जानकारी के अनुसार, तो वो कौन है, वो आपका आचार्य भरत मुनि है। और भरत मुनि को ही क्या माना जाता है, रस का प्रतिष्ठापक आचार्य माना जाता है। ये चीज़ आपने याद रखना है, अगर जनश्रुति हो तब नंद किशोर आएगा। ठीक है, तो आचार्य भरत मुनि इसके प्रवर्तक हैं और उन्होंने जो अपनी प्रसिद्ध पुस्तक है देखिए नाट्यशास्त्र, नाट्यशास्त्र में के जो छठे और सातवें अध्याय में इन्होंने रस और भाव का निरूपण किया हुआ है। ठीक है, तो आगे हम और जानेंगे कि भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में क्या-क्या चीज़ें कही हुई हैं। ठीक है, कितने इसमें अध्याय हैं ये हमने पहले आपको बता दिया है आपके नाट्यशास्त्र में। ठीक है, तो यहाँ पर बात ये की गई है कि रस का विवेचन कहाँ पर हुआ है या रस के बारे में इन्होंने कहाँ पर बात कही है, रस और भाव के बारे में, वो छठे और सातवें अध्याय में इन्होंने बात कही है। और कहते हैं कि अग्नि पुराण में रस को काव्य की आत्मा स्वीकार किया गया, किया गया है आत्मा के रूप में। तो इसके अलावा आप देखते हैं अग्नि पुराण का जिक्र हम पहले भी कर चुके थे काव्य लक्षणों के बारे में, और यहाँ पर भी ये चीज़ देखने को मिल रही है कि अग्नि पुराण से ही हमें क्या चला पता चलता है कि इसमें काव्य की आत्मा स्वीकार किया गया है। ठीक है, रस को। ठीक है, आगे अलग-अलग विद्वानों ने भी, जो आपके अन्य विद्वान आएंगे उन्होंने भी क्या माना है, रस को ही काव्य की आत्मा स्वीकार किया है। ठीक है, आगे आप देख लेते हैं कि साहित्य शास्त्र में जो रस सम्प्रदाय है, देखिए इसमें रस का सामान्य अर्थ क्या है। तो देखिए रस का जो सामान्य अर्थ है पदार्थ आदि के रस से लिया जाता है। सिंपल सा मतलब हम यही समझते हैं कि कोई भी पदार्थ है उसमें जो रस है उससे ही लेते हैं। लेकिन काव्यशास्त्र की अगर हम बात करें तो इसमें जो आपका काव्य आनंद के रूप में इसका अर्थ समझा जाता है। तो देखिए काव्य आनंद का मतलब क्या है कि आपने कोई रचना रची है, ठीक है, हम उसको अब पढ़ रहे हैं और पढ़ने के पश्चात लोगों को आनंद उससे मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, जो लोगों को आनंद की अनुभूति होती है उसको ही क्या कहा जाता है, रस की संज्ञा दी जाती है। तो यहाँ देखिए लिखा भी आगे कि काव्य को पढ़ने, सुनने और देखने से प्राप्त होने वाला आनंद ही क्या कहलाता है, रस कहलाता है। तो काव्य में रस का मतलब यही है कि आपका जो सहृदय है या जिसने कविता को या आपके जो आपका जो नाटक है, दूसरी जो चीज़ें हैं जैसे भरत मुनि ने कहा भी है, ठीक है, नाट्यशास्त्र मतलब कि आप जो चीज़ देख रहे हैं उसको देख के आपको आनंद मिल रहा है, या आप जो सुन रहे हैं या आप पढ़ रहे हैं उसको पढ़ने के पश्चात आनंद की अनुभूति है, तभी उसमें क्या है, रस है, अन्यथा वो रचना निर्जीव है, ठीक है, मतलब आत्मा के हीन है, उसमें आत्मा नहीं है, ठीक है। तो रस की व्युत्पत्ति का अर्थ क्या समझना चाहिए, आस्वाद, मतलब जो आप लेते हैं, जो आप उसको आनंदित महसूस करते हैं। कहा भी गया है रसते आस्वादते इति रसः, ठीक है, तो ये क्या है, रस का व्युत्पत्ति परक अर्थ माना जाता है। तो देखिए रस को काव्य की आत्मा के रूप में सर्वप्रथम मान्यता विश्वनाथ ने दी। तो ये चीज़ भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पहले अग्नि पुराण में तो इसका मिलता ही है जिक्र कि रस की, रस को क्या माना गया है, काव्य की आत्मा। लेकिन मान्यता की अगर हम बात करें कि सबसे पहले ये मान्यता किसने दी थी, ठीक है, तो ये मानी जाती है आपका जो आचार्य विश्वनाथ हुए हैं। तो विश्वनाथ की जो प्रमुख रचना कौन सी है ये हमने पहले discuss कर लिया है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो ये तो हो गया रस का व्युत्पत्ति परक अर्थ या रस के संबंध में जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी कि रस का पहली जो मान्यता है वो कहाँ पर मिलती है, वो आपके उपनिषद में मिलती है, तैत्तिरीय उपनिषद में, ठीक है, तो वो चीज़ भी है। अब हमने रस का अर्थ भी जान लिया। इसके पश्चात रस के संबंध में अलग-अलग जो विभिन्न आचार्य हुए हैं उनके द्वारा उसका निरूपण किया गया है। लेकिन उससे पहले एक और महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अगर आप चाहते हैं कि जो चीज़ मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूँ इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए होगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। और इसके साथ ही साथ हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में अपना क्विज के माध्यम से भी बहुत सारे क्वेश्चंस को discuss करते रहते हैं, तो आप चाहें तो हमारे ग्रुप के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं इसके पश्चात रस निरूपण के बारे में। तो देखिए अलग-अलग जो आपके आचार्य हुए हैं उन्होंने रस को अलग अलग तरीके से निरूपित करने का प्रयास किया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो पहला नाम आता है ये कौन है, भरत मुनि ही है। तो भरत मुनि के अनुसार ये कहते हैं कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। और ये वाली परिभाषा इनकी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कई बार इसको परीक्षा में पूछा जाता है कि रस निष्पत्ति के संबंध में किसकी यह परिभाषा है। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, विभावानुभाव व्यभिचारी भाव संयोगाद रस निष्पत्ति, मतलब इन तीन चीज़ों के संयोग से ही क्या बनता है, आपका रस बनता है। तो आगे हम जानेंगे विस्तार से कि विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव क्या क्या चीज़ें हैं, ये हम विस्तार से देखेंगे। ठीक है, तो देखिए भामह ने काव्य रस का प्रयोग किया है। तो इसके बाद भरत मुनि के बाद दूसरे कौन आते हैं, भामह आते हैं। उन्होंने क्या किया है, इन्होंने काव्य रस का प्रयोग किया है। हालांकि भामह को किसका प्रतिष्ठापक माना जाता है, अलंकार संप्रदाय का प्रतिष्ठापक माना जाता है, लेकिन इसके साथ ही साथ इन्होंने रस के बारे में क्या कहा है कि काव्य को रस, काव्य रस का इन्होंने प्रयोग किया है और महाकाव्य में रस की अनिवार्यता स्वीकार की है। ठीक है, देखिए अलंकारवादी हैं लेकिन फिर भी इन्होंने रस को महत्व दिया हुआ है। उन्होंने रस को अलंकार तथा विभाव को ही रस स्वीकार किया है। ठीक है, तो देखिए किसको करते हैं ये, रस को अलंकार तथा विभाव को ही रस स्वीकार करते हैं। तो विभाव अनुभाव ये क्या चीजें हैं, ये आगे हम जानेंगे। देखिए आगे है दंडी। तो दंडी ने माधुर्य गुण को रस का पर्यायवाची माना है। तो आचार्य जो दंडी हुए हैं देखिए इन्होंने क्या माना है, माधुर्य गुण को रस का पर्यायवाची माना है। तो ये प्रश्न बन सकता है कि माधुर्य गुण को रस का पर्यायवाची किसने माना है, तो ये आचार्य दंडी है। और उनका मत क्या है देखिए कि जो सभी अलंकारों का मंतव्य काव्य को रसमय बनाना होता है। तो ज़्यादा महत्व देखिए ये किसको दे रहे हैं, अलंकारों को दे रहे हैं, अलंकारवादी होने के नाते। ठीक है, लेकिन ये साथ ही साथ क्या बोल रहे हैं कि जो अलंकार हैं उनका मंतव्य क्या है, काव्य को रसमय बनाना है। तो ये रस को इस तरीके से निरूपित या विवेचित कर रहे हैं। आगे देखिए इसके पश्चात जो अगले कवि या आचार्य हुए हैं आनंदवर्धन। आनंदवर्धन ने रस को केंद्र बिंदु मानते हुए समस्त काव्य तत्वों को का महत्व माना है। तो ये चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो रस है उसको इन्होंने क्या माना है, केंद्र बिंदु माना है, और जितने भी आपके समस्त काव्य तत्व हैं उनको उसका भी इन्होंने विशेष महत्व माना है। ये रस को सर्वाधिक महत्व देने वाले आचार्य थे। तो ये प्रश्न भी बन सकता है कि इस रस को सर्वाधिक महत्व देने वाले आचार्य कौन थे, तो वो थे आचार्य आनंदवर्धन। ये चीज़ भी याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए आचार्य जो क्षेमेंद्र हुए हैं, जिन्होंने औचित्य संप्रदाय की प्रतिस्थापना की थी या जो औचित्य संप्रदाय के प्रतिष्ठापक आचार्य हैं, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने भी रस को ही आधार माना है और इसको आधार मानकर ही उन्होंने क्या किया है, औचित्य संप्रदाय का जो एक प्रतिपादन किया हुआ है। तो देखिए रस काव्य की आत्मा और इसके साथ ही साथ अलग अलग जो आपके संप्रदायों के प्रतिष्ठापक आचार्य रहे हैं, उन्होंने भी रस को ही महत्व दिया हुआ है कहीं ना कहीं। ठीक है, तो रस विवेचन का जो स्वर्णयुग माना जाता है, देखिए ये कब से कब तक माना जाता है, 850 ईस्वी से लेकर के 1050 ईस्वी तक। मतलब आपका ज़्यादातर समय आपका नौवीं से कौन सी ग्यारहवीं शती तक इसका जो समय है वो माना जाता है। ठीक है, तो नौवीं से ग्यारहवीं शती के आसपास कौन प्रमुख आपके संस्कृत के आचार्य रहे हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। लगभग दसवीं शती में बहुत ज़्यादा आते हैं, वो हमने पहले ही discuss कर लिए हैं, उनको आप एक बार फिर से देख लीजिए क्योंकि वो कई बार क्रमानुसार लगाने को आते हैं और वहाँ पर बहुत सारे बच्चे जो है वो कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसलिए इनको बिल्कुल अच्छे से सिस्टमेटिक तरीके से इनको याद करते रहिए आप। नेक्स्ट देखिए कि जो साहित्य शास्त्र के अंतर्गत जो रस निरूपण की हम बात कर रहे हैं, तो रस निरूपण में जो आपके रीतिकालीन कवि देव हुए हैं उन्होंने भी कुछ ना कुछ चीज़ कही हुई है। तो देव की एक पंक्ति आप सुनते होंगे अक्सर, काव्य सार शब्दार्थ को रस ते ही काव्य सुसार। तो ये पंक्ति किसकी है? ये जो रीतिकालीन कवि हुए हैं देव हैं उनकी है। किसके संबंध में? ये भी रस के संबंध में ही है। और इनकी जो प्रसिद्ध रचना है देखिए शब्द रसायन, और इसका जो दूसरा नाम क्या है ये हम रीतिकाल के बारे में जब पढ़ रहे थे वहां पर अच्छे से हमने बता दिया था। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि शब्द रसायन का दूसरा नाम क्या है। तो इसमें इन्होंने स्पष्ट किया है कि रस काव्य का सार तत्व है। तो जो मैंने अभी आपको पंक्ति इनके ऊपर सुनाई थी कि काव्य सार शब्दार्थ को रस ही काव्य सुसार, ठीक है, तो ये क्या मानते हैं कि काव्य का सार तत्व है रस। ठीक है, महावीर प्रसाद द्विवेदी देखिए क्या कह रहे हैं, उनके अनुसार रस कविता का सबसे बड़ा गुण है। तो वो रस को ही काव्य की आत्मा स्वीकार करते हैं। कौन? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी भी। ठीक है, तो देखिए अलग अलग विद्वान चाहे आपके रीतिकालीन रहे हों, चाहे आपके दूसरे जो आपका संस्कृत के आचार्य रहे हों, उन्होंने क्या माना है, रस को ही काव्य की आत्मा स्वीकार करने की कोशिश की हुई है, या रस को उन्होंने अलग अलग तरीके से व्याख्यायित किया है। और प्रश्न ये उठता है कि कौन कौन सी प्रमुख जो रचनाएं हैं जो आपकी रस निरूपक या रस सिद्धांत की दृष्टि से उल्लेखनीय मानी जाती हैं। तो इसमें सबसे पहला नाम है देखिए श्रृंगार प्रकाश, और जिसके रचनाकार हैं भोजराज। ठीक है, फिर आपके जो भानुदत्त आते हैं देखिए, जिनका जिक्र हमने रीतिकाल में भी किया था कि उनकी रचनाओं के अनुसरण पर बहुत सारी रीतिकालीन जो आपकी काव्यकृतियां हैं वो रची गई हैं। तो उनकी जो प्रमुख रचना है रस तरंगिणी, उसको भी हम क्या मानते हैं कि वो भी रस सिद्धांत की दृष्टि से उल्लेखनीय ग्रंथ है। साथ ही साथ विश्वनाथ का साहित्य दर्पण और आपका पंडित राज जगन्नाथ की जो रचना है देखिए रस गंगाधर, तो ये तीन चार प्रमुख आपकी रचनाएं हैं जिनमें सबसे ज़्यादा रस सिद्धांत का हमें उल्लेख मिलता है। तो ये थे रस सिद्धांत के संबंध में अलग अलग व्याख्याएं या अलग अलग विवेचनाएं, निरूपण अलग अलग कवियों ने किया हुआ है, विद्वानों ने किया है। इसके बाद हम हम देख लेते हैं कि साहित्य शास्त्र के अंतर्गत जो रस है उसके अवयव या अंग कितने हैं। तो देखिए ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि Ras ke avyav या अंग कौन है। तो मेनली इसमें चार अंग इसके माने जाते हैं। कौन देखिए, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव और स्थायी भाव। तो देखिए अगर आपने जो इमेज मैंने यहाँ पर लगाई हुई है इसको आप जो आपके पास बुक होगी गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे की पुस्तक हिंदी साहित्य एवं भाषा का वस्तुनिष्ठ इतिहास, उसमें वहाँ से मैंने इसको उठाया है। आप चाहें तो वहीं से इस चीज़ को देख सकते हैं। और यहाँ पर विभाव क्या होता है, अनुभाव क्या होता है, संचारी भाव क्या होता है या फिर आपका स्थायी भाव क्या होता है, ये अच्छे से वहाँ पर डिस्क्राइब किया हुआ है। तो यहाँ पर थोड़ी सी पहले देखिए ऊपर एक लाइन लिखी हुई है कि भरत मुनि ने अपने नाट्यशास्त्र में भावों की संख्या उनचास कही है, जिसमें तैंतीस संचारी भाव हैं, आठ स्थायी भाव एवं शेष आठ को वो सात्विक भाव के अंतर्गत रखते हैं, जो कि इस तरीके से यहाँ पर रख दिए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए रस के जो चार ये माने हैं हमने, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव और स्थायी भाव। तो देखिए विभाव क्या होता है, विभाव से आश्रय है। यहाँ पर जो पहली चीज़ हम देख रहे हैं, यहाँ से शुरुआत अगर करें स्थायी भाव से, क्योंकि स्थायी का मतलब क्या है, वो पहले ही आपके हमेशा आपके साथ विद्यमान रहते हैं जो भी आपके भाव हैं, या कहते हैं इस तरीके से कि सहृदय के मन में जो भाव सदा विद्यमान रहते हैं उन्हें स्थायी भाव कहा जाता है। तो मतलब जो व्यक्ति के मन में क्या है, हमेशा से जो भाव रहते हैं उन्हें स्थायी भाव कहते हैं। और जिसके अंतःकरण में ये जागृत होते हैं, मतलब जिसके अंतःकरण में, अंतःकरण मतलब अंतर्मन में, है ना, उस व्यक्ति को क्या कहा जाता है, आश्रय कहते हैं, है ना। मतलब जिसके मन में ये भाव हैं, मतलब प्रत्येक व्यक्ति को भी आप ले सकते हैं, वो जागृत होते हैं उसके मन में, तो उसी व्यक्ति को क्या कहते हैं, आश्रय कहा जाता है। तो ये तो हो गया स्थायी भाव की। स्थायी भाव क्या है, जो सदा विद्यमान रहने वाला हो उसी को कहा जाता है आपका स्थायी भाव, है ना। नेक्स्ट आता है आपके पास वैसे दूसरे नंबर पर जो है वो है आपका विभाव। तो विभाव देखिए क्या है कि जब आपका स्थायी भाव है, उनको जो जागृत करने वाले कारण हैं कि किस कारण से वो जागृत हो रहे हैं, वो जो स्थायी भाव हैं जो सुप्तावस्था में होते हैं हमेशा, है ना, वो किस चीज़ की वजह से जागृत हो रहे हैं, उन कारणों को ही क्या कहा जाता है, विभाव कहा जाता है। या व्यक्ति या परिस्थितियां भी आप बोल सकते हैं, है ना, कि कैसे क्या परिस्थितियां रही कि आपके जो स्थायी भाव वो जाग पड़े, है ना, उसको कहा जाता है विभाव। तो विभाव के देखिए दो भेद होते हैं आगे, आलंबन और उद्दीपन। तो यहाँ पर दिया हुआ है, एक तो आपका आलंबन है, दूसरा आपका उद्दीपन है। तो देखिए आलंबन क्या होता है, जिसके कारण स्थायी भाव जागृत हो वह आलंबन होता है। ठीक है, कि ऐसा कारण कि आपके जो स्थायी भाव जो सुप्तावस्था में थे वो जागृत हुए, उसको हम आलंबन कहते हैं। और दूसरे नंबर पर आपका आता है उद्दीपन। तो उद्दीपन का मतलब है आलंबन का व्यवहार, जैसे आपका क्रियाकलाप एवं देशकाल की जो स्थितियां स्थायी भावों को उद्दीप्त करती हैं वही क्या कहलाता है, उद्दीपन कहलाती हैं, है ना। जो आपके स्थितियां हैं, है ना, उनको जो उद्दीप्त करती हैं उन्हीं को हम क्या कहेंगे, आपका उद्दीपन कहेंगे। क्लियर है इतना कि दो हैं। इसको ज़्यादा मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि आपके पास जो भी बुक्स होंगी वहाँ पर मिल जाएंगी। मेनली ऐसे ही पूछा जाएगा कि विभाव या फिर आपके जो Ras ke ang कौन कौन से हैं या कौन नहीं है, या संचारी भावों की संख्या कितनी है, ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। फिर आपके जो सात्विक भाव हैं ये कौन कौन से हैं, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, है ना। इसके अलावा अगला जो तीसरा है देखिए वो कौन सा था, ये है आपका जिसमें अनुभाव आता है। तो अनुभावों की संख्या देखिए आगे कितनी मानी गई है, ये चार मानी गई है। तो कौन कौन से हैं, कायिक है, सात्विक, सात्विक को मानसिक भी कहते हैं, फिर उसके बाद वाचिक है आपका, आहार्य है, ठीक है। कायिक को आंगिक भी कहते हैं, काया मतलब शरीर से रिलेटेड सो जो चेष्टाएं होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है, आपका अनुभाव कहा जाता है। तो देखिए अनुभाव क्या होता है कि आपका जो स्थायी भाव के जागृत होने के पश्चात, है ना, जब आपके स्थायी भाव को जागृत करने वाले जो कारण हैं उनको विभाव कहते हैं। अब जो अनुभाव है, जब आपके स्थायी भाव के जागृत होने के बाद क्या होता है कि आपकी जो जागृत <coughs> होने वाली जो आश्रय की जो चेष्टाएं हैं वो क्या कहलाती हैं, अनुभाव कहलाती हैं। तो आश्रय की जो चेष्टाएं हैं वो हमने यहाँ पर बता दी। <coughs> सॉरी, <coughs> आपका कायिक है, कायिक मतलब आपके शरीर से रिलेटेड है, वाचिक मतलब आपके <coughs> सॉरी, वाचिक मतलब जो आपके कहने से, है ना, जो आपके स्वर के माध्यम से व्यक्त होने वाले अनुभाव हैं। उसके बाद आता आपका आहार्य। आहार्य मतलब आपकी जो वेशभूषा है, जो आपका आभूषण है, साज सज्जा है, आपका केश सज्जा इत्यादि, इसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें आती हैं आपकी जो आहार्य है। और आखिर में जैसे आपकी वाचिक है, तो वाचिक तो आप सब लोग समझते हैं, जो आपका, ये मैंने शायद आपको पहले भी बता दिया, आहार्य क्या है आपका जो वेशभूषा से है, और सात्विक मतलब मानसिक, जो तो सत्य के, सत्व के योग से उत्पन्न जो आंगिक चेष्टाएं हैं उनको ही क्या कहा जाता है, सात्विक कहा जाता है। तो देखिए ये है आपके अनुभाव के अलग अलग रूप, ठीक है। तो आखिरी में आपके जो संचारी भाव हैं, तो संचारी भावों की संख्या क्या है, इनके तैंतीस भेद हैं, वो यहाँ पर इमेज में पूरे दिए हैं, तो आप इनको भी एक बार देख सकते हैं। तो इन जो संचारी भाव तैंतीस माने गए हैं, देखिए ये किसके द्वारा माने गए हैं, जो हम ऊपर भी पढ़ रहे थे भरत मुनि के द्वारा, और यही माने जाते हैं कि आपके तैंतीस हैं। जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हुए हैं उन्होंने इनका जो वर्गीकरण किया है वो किया है इन्होंने विरोध और अवरोध के आधार पर, ठीक है। तो विरोध और अवरोध का मतलब है जैसे इसमें हम देखेंगे सुखात्मक, दुखात्मक, उभयात्मक और उदासीन। तो ये भी आपको अपनी, आपके पास जो पुस्तकें होंगी उसमें मिल जाएंगी, ठीक है, कि कौन से सुखात्मक के अंतर्गत आते हैं, कौन से दुखात्मक के अंतर्गत आते हैं शुक्ल के अनुसार। तो आप एक बार इनको ज़रूर देख लीजिएगा। तो फिलहाल दोस्तों आज के लिए इतना ही है कि जो आपके Ras ke ang कौन-कौन से हैं इसको आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। ये वाली जो इमेज मैं यहाँ पर रख रहा हूँ आप इसको अपने माइंड में बिठा लीजिए कि रस के चार अंग होते हैं, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव और स्थायी भाव। विभाव के आगे दो रूप हो जाते हैं, आलंबन और उद्दीपन। अनुभाव आगे चार हैं प्रकार के, तो चार प्रकार के कायिक, सात्विक, वाचिक और आहार्य। आगे जो आपका सात्विक है, सात्विक आपके अलग-अलग भागों में फिर से बंट जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट है आपका जो संचारी भाव, उनकी संख्या कितनी मानी जाती है, उनकी संख्या तैंतीस मानी जाती है। अगर हम बात करें स्थायी भावों की, तो जो स्थायी भाव हैं देखिए प्रत्येक जो आपका Ras ke ang हम पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम देखेंगे कि आपके जो स्थायी भाव हैं वो कौन-कौन से माने जाते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे यहाँ पर लिखा भी है, रति, हास, शोक, है ना, क्रोध, उत्साह, भय, जुगुप्सा, विस्मय इत्यादि। तो लगभग ये सात आठ या नौ जितने भी होंगे, है ना, इनको आप देख लीजिए। बाकी नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर रहेगा देखिए वो रहेगा आपका साहित्यशास्त्र के अंतर्गत जो रस के भेद हैं, वहाँ पर जो नौ रस माने जाते हैं, नौ रसों के जो नौ स्थायी भाव हैं उनको हम वहाँ पर अच्छे से discuss करेंगे। और इसके साथ ही साथ रस से रिलेटेड या रस सिद्धांत से रिलेटेड जो अन्य महत्वपूर्ण तथ्य बच गए हैं उनको हम अगले लेक्चर में discuss करें करेंगे। तो आप बने रहिए Hindi Sahitya Warta चैनल के साथ और अपनी तैयारियों को और मजबूती प्रदान करते जाइए। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।